दोस्तों, भोले भंडारी, आज दिनांक 10 अप्रैल 2021 है। सुबह हम कोई तीन बजकर तीन मिनट पर अपने ऑफिस में आए हैं। इस समय कोई चार बजकर सात मिनट हो रहे हैं जब हम ये वीडियो बनाना शुरू कर रहे हैं। आज का वीडियो छोटा सा ही है, इसके दो हिस्से हैं। इसका सब्जेक्ट हम पहले बोलेंगे, फिर उस वीडियो के लास्ट हिस्से को पहले बोलेंगे और मेन थीम को बाद में। ये किसी वजह से किया जा रहा है। यह देववाणी, जनवाणी, मंगलवाणी, अब भारत इस देववाणी के अनुसार ही चलेगा। अब भारत इस दे, देववाणी के अनुसार ही चलेगा। माई किंगडम इज कमिंग, मैं बोलता ही रहता हूँ। माई मीन्स इस देववाणी का, इस फार्मूले का, परमात्मा का किंगडम आ रहा है। आज का जो मुझे भगवान ने मैसेज दिया है वो एक चलचित्र सा दिखाया है, एक विजन दिखाया है, एक घटनाक्रम दिखाया है। और मैंने उससे क्या बोला वो कई दिनों से दिखा रहा है मुझे इसे असल में तो, लेकिन मेरे को इसको आपको बताने की हिम्मत नहीं पड़ी। कल का जो वीडियो था जिसके बारे में मैंने बोला था कि मैंने बनाया फिर बिगाड़ दिया, वह इसी का लगभग रूप था। ईश्वर मेरे सामने खड़ा है और मैं क्या कह रहा हूँ, इस भगवान को अपनी इज्जत का बिल्कुल भी ख्याल नहीं है। इस भगवान को अपनी इज्जत का बिल्कुल भी ख्याल नहीं है। भाई भगवान के लिए तुम ऐसा करे हो मंगल, हाँ जी, क्योंकि वो ऐसी ऐसी चीज़ करता है, ऐसे ऐसे वाइस्कोप जैसी चीज़ दिखा देता है। तो भाई उसने आज क्या दिखाया, उसने आज का ये ए हिस्सा दिखाया। यह तो मैं अभी आपको बताऊंगा, पहले इसका लास्ट बी हिस्सा देख लीजिए, इस वाइस्कोप का बी हिस्सा देख लीजिए जो परमात्मा ने आज मुझे दिखाया है विशेष रूप से और कई दिनों से दिखा रहा है। वह बी हिस्सा क्या है सुनो, इसे आप गप न समझें। बी का एक नंबर है, इसे आप गप न समझें, एक दिन ऐसा ही होगा। ये जो मैं अभी बताऊंगा आपको, उसके बारे में ये भी हिस्सा बता रहा है कि इसे आप गप न समझें, एक दिन ऐसा ही होगा। दूसरा नंबर, अपनी रक्षा के लिए, अपनी रक्षा के लिए इस वाणी को जरूर सुने, इस वाणी को जरूर सुने। विशेष रूप से, विशेष रूप से वे लोग जिनको, जिनसे संबंधित हम कुछ कहते रहते हैं अपने वीडियोज में, इस वाणी को जरूर सुने। तीसरे नंबर, यह किसान आंदोलन, यह जो किसान आंदोलन चल रहा है, यह परमात्मा का चला हुआ, चला हुआ आंदोलन है और इसमें कोई किसी तरह का गुरेज नहीं रखें। इस आंदोलन को दिशा, इस आंदोलन को दिशा इसी वाणी के द्वारा मिलेगी। वैसे तो भारत की सारी घटनाएँ इसी वाणी, वाणी के द्वारा कंट्रोल होंगी, दिशा निर्देशित होंगी। यह आंदोलन भी, इसका फल तभी मिलेगा। नोट कर लिया। चौथा नंबर देखिए, मैं ये सब कुछ बोल करके क्यों झगड़ा सा मोल ले रहा हूँ, कोई उल्टा ही समझ जाए, भले काम को बुरा समझ जाए। मैं आज, चौथा नंबर, मैं आज नहीं बोला तो भारत धधक जाएगा। मैं यदि आज नहीं बोला तो भारत धधक जाएगा और इन दोनों लोगों को, इन दोनों को बचाना भारी हो जाएगा। पूरे लोगों पर संकट आएगा, लेकिन इन दोनों आदमियों की रक्षा नहीं की जा सकेगी। पाँच नंबर देखिए, लोग संपर्क करें। यदि उनको ये विश्वास होता है कि ये Mission Great India चैनल, ये वाणी, यह आंदोलन आगे कुछ करने की पोजीशन में होगा, यदि उनको ये विश्वास बनता है तो इससे संपर्क करें। उनके संपर्क से यह आंदोलन आगे बढ़ेगा और इस आंदोलन के आगे बढ़ने से वे लोग भी आगे बढ़ेंगे। यह सबके भले भले के लिए कही गई है। ये बातें सबके भले भले के लिए कही गई हैं, जो मैं अभी एक नंबर में, ए नंबर में बता रहा हूँ। ये बी वाली मैंने बोल दिया।
क्योंकि सबके भले के लिए कही जा रही है। तो भाई मंगल, अब तुम ये बताओ, भगवान ने वह क्या वाइस्कोप दिखाया, वह विजन दिखाया, वह बात बोली जिसकी तुम अभी से पृष्ठभूमि बता बना रहे हो। तो भाई देखो, उस भगवान ने आज मुझे विजन दिखाया, हूबहू चित्र दिखाया। वैसे तो वो बहुत दिनों से मुझे दिखाता रहता है और मैं अपने चैनल में बोलता रहता हूँ, लेकिन आज जो ईश्वर ने मुझे बताया उसको सुनिए। ए नंबर का पहला हिस्से, ए नंबर का पहला हिस्सा, कितने ही लाख लोगों ने, कितने ही लाख लोगों ने, देखिए ये रहा ए नंबर का पहला हिस्सा, कितने ही लाख लोगों ने RSS के नागपुर हेडक्वार्टर को घेर लिया है, RSS के नागपुर हेडक्वार्टर को घेर लिया है और लोगों के हाथों में मसाल हैं, जलती हुई मसाले हैं। देखिए भाई, ईश्वर ने मुझे बताया साक्षात का साक्षात कि देखो मंगल, कितने ही लाख लोगों ने RSS के नागपुर हेडक्वार्टर को घेर लिया है और उन लोगों के हाथों में जलती हुई मसाले हैं। भाई बड़ा अनएक्सपेक्टेड दृश्य है। भाई है तो है, ईश्वर ने मुझे ऐसा ही बताया है और मुझे सामने दिख रहा है, लेकिन यह अभी डिवाइन डायमेंशन में है। देखो कब फिजिकल डायमेंशन में आता है। क्या बताया कि देखो मंगल, एक नंबर, कितने ही लाख लोगों ने RSS हेडक्वार्टर को घेर लिया है, जिनके हाथों में जलती हुई मसालें, जो गुस्से में है। दूसरे नंबर देखिए, पुलिस और मिलिट्री को बुलाया गया है। देखो, पुलिस और मिलिट्री को बुलाया गया है, लेकिन वो कोई फायदा नहीं। पुलिस और मिलिट्री को बुलाया गया है, लेकिन कोई फायदा नहीं। देखो मंगल, क्योंकि वे भी प्रदर्शनकारियों की तरफ हो गए हैं। पुलिस और मिलिट्री वे भी प्रदर्शनकारियों की तरफ हो गए हैं।
और अब तीसरे नंबर देखिए, भीड़ छट छट कर, भीड़ छट छट कर, भीड़ भीड़ के कुछ टुकड़े पीएम हाउस, एंटेलियो, अडानी निवास, संसद, राष्ट्रपति भवन, सुप्रीम कोर्ट, निर्वाचन आयोग इत्यादि की तरफ बढ़ने लगी है। देखो, भीड़ छट छट कर भीड़ के कुछ टुकड़े देखो, प्रधानमंत्री आवास, राष्ट्रपति भवन, अंबानी का एंटेलियो, अडानी निवास, सुप्रीम कोर्ट, निर्वाचन आयोग की तरफ बढ़ने लगी हैं। और पता चला है कि वे लोग पहले से ही रफू चक्कर हो गए, छोड़ छोड़ के भाग गए। जब उन्होंने देखा कि हमारे RSS हेडक्वार्टर का ये हाल है तो वे बेचारे कहाँ रुकने वाले थे। भाई ये ऐसा हुआ है। देखिए चार नंबर क्या है, इस बारे में हम पहले ही भविष्यवाणी कर चुके हैं, जैसा कि हमें पहले बताया गया है कि क्या कि बीजेपी, कांग्रेस, RSS के ये सारे ऑफिसेज, बीजेपी पहले भविष्यवाणी, बीजेपी, कांग्रेस, RSS के ये सारे ऑफिसेज सारे भूत खाने बनने बन जाने वाले हैं। ये दो चार महीने पहले के हमारे भविष्यवाणी हैं, क्या पता साल भर हो गई, सारे भूत खाले भूत खाना बन जाने वाले हैं, खंडर बन जाने वाले हैं। उसके बाद ये राष्ट्रीय संपत्ति घोषित होंगे। भाई बड़ा भयानक चित्र परमात्मा ने दिखाया। कितने ही लाख लोगों ने RSS नागपुर हेडक्वार्टर पर घेर लिया है, जिनके हाथों में जलती हुई मसाले हैं, जो कुछ भी करने के लिए आमदा है, जो हटने का नाम ही नहीं लेते। पुलिस और मिलिट्री को बुलाया गया है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि वे भी प्रदर्शनकारियों की तरफ हो गए हैं। भीड़ छट छट कर उनके कुछ टुकड़े टुकड़ों ने प्रधानमंत्री आवास, एंटेलियो, अडानी निवास, संसद, निर्वाचन भवन, सुप्रीम कोर्ट, निर्वाचन आयोग, उन सबको घेर लिया है कि देखो लोग चिल्ला रहे हैं, लोग एमपी को पकड़ने के लिए आतुर हैं।
वे कह रहे हैं कि देखो, जिनको हमने पब्लिक का नुमाइंदा बनाया, इनसे पूछो, इनका नार्को टेस्ट कराओ कि क्या इन्होंने सीए कानून, क्या इन्होंने यूएपीए कानून, क्या इन्होंने किसान बिल, क्या इन्होंने समर्थन देने से पहले ये पढ़े हैं? नहीं पढ़े होंगे। जहाँ के एमपी एमएलए सब ऐसा करते हैं, वहाँ तो ऐसी ही भयानकता आएगी और इस भयानकता से गुजरने के बाद ही देश के अच्छे दिन आएँगे। दोस्तों देखो, ये आवाज़ आपको चाहे कैसी भी छोटी सी लगे, लेकिन भारत इस आवाज़ से ही बचेगा, वरना भारत बड़ा भयानक रूप से धधक जाएगा और बहुत नुकसान हो जाएगा। और जिनके बारे में सोचा नहीं जा सकता कि ये लोग शिकार बनेंगे, उन लोगों की सबसे ज़्यादा मुश्किल आ जाएगी। दोस्तों, अब मेरी अपील आपको इसमें यह है कि देखो, आप इसको कुछ भी समझें, अर्ली मॉर्निंग में मेरे साथ जो घटित होता है वह आप नहीं जान सकते। और मैं ये समझता हूँ कि ये ईश्वरीय प्रसारण मेरे लिए हो रहा है और मैं कुछ भले भले के लिए ये सब कर रहा हूँ। मेरा अपना इसमें कुछ नहीं है। कृपया मेरे पर गुस्सा नहीं करें। और इस जो ईश्वरीय डिवाइन डायमेंशन में जो हो रहा है उसको देख करके फ़ायदा उठाएँ, क्योंकि होना तो ऐसा ही है। जो पहले इस चैनल पर बोला गया है ऐसा ऐसा ही होगा। वह अलग बात है कि कोई भी भविष्यवाणियाँ six sixty six point six six से ज़्यादा जिनका सत्य सिद्ध होने का प्रावधान नहीं होता, उनमें कुछ प्लस माइनस होते हैं जिससे कि ऐसा लगता है कि ये भविष्यवाणी सिद्ध नहीं हुई। लेकिन ये हम कोई भविष्यवक्ता नहीं है, भविष्यवाणियों की वजह से कुछ नहीं कर रहे। ये एक आंदोलन है देश को महान महान बनाने का, देश की पूरी व्यवस्था को बदलने का। ऐसा ही होगा।
यदि इन चीज़ों से RSS नहीं चेता, RSS नहीं चेता तो देश के लिए तो भयानकता होगी ही, खुद RSS के लिए और RSS के बंदों के लिए, उनके फंडर सपोर्टरों के लिए ऐसा घातक होगा कि जिसकी कोई मिसाल नहीं होगी। आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।